जो तीम फर्मूला है वो देखे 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 और फर्मूला का लिम्टेशन भी समझे देखे फर्मूला सब तुम तभी यूज़ कर सकते हो जब जिस लेवल से प्रोजेक्ट किया है फाइनली बॉल उसी लेवल पर गिर रहा है ठीक है अब हमनों फुरा सा आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब 20 मीटर पर सेकेंड 60 डिगरी अंगल पर एक बॉल को प्रोजेक्ट किया है और वो बॉल यहां से 20 मीटर दूर एक दिवाल है उस दिवाल से जाके टकराता है और टकराने के बाद फिर यह इससे रिवांड होगा और कहीं जाके गिरेगा ठीक है अगर इस दिवाल के साथ बॉल का कोलिजन परफेक्टली इलास्टिक है परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन का मतलब होता है कि जिस स्पीड से आके बॉल टकरा रहा है टकराने के बाद उसी स्पीड से जाएगा और जो एंगल अफ इंसिडेंस है angle of reflection है दोनों equal होगा ठीक है तो जिस angle से इसके perpendicular normal से जिस angle से आ रहा था उसी angle से जाना है उसको और speed change नहीं होगा जिस speed से आया था उसी speed से जाएगा ठीक है तो बॉल को उन लोग 20 meter per second 60 degree से project किया है 20 meter दूर एक दिवाल है दिवाल से टकराता है तक्राने के दिवाल बॉल रिफ्लेक्ट होके इधर जायागा बताना है कहाँ पर गिरेगा इस दिवाल से टक्राने से बॉल पर असर क्या पड़ेगा बॉल में दो velocity है एक horizontal जब आके टक्रा रहा मांगे नीचे से उपर से आके टक्रा रहा ये नीचे से जाके टक्रा रहा वह important नहीं है अगर इधर से आके टक्रा रहा है इसके velocity में दो component है एक vertical और एक horizontal टक्राने के पाद इधर जब आएगा तो फिर इसका एक vertical component होगा और एक horizontal component होगा इसका वर्जंटल component आगे की तरफ है तो इसका वर्जंटल component पीछे की तरफ होगा तो टक्राने से vertical velocity पर कोई इसर नहीं परा है horizontal speed same है तरफ है आगे जा रहा है तो टक्राने के आदर पीछे जा रहा है अब बॉल कोग पेके हैं बॉल कितना देर हवा में रहाएगा ये velocity के किस component पर दिपेंद कर रहा है vertical component पर vertical motion रहा है और वापस ground पर आ रहा है तो जो इसका total time of flight है वो सिर्फ velocity के vertical component पर डिपेंद कर रहा है और दिवाल से टक्राने पर vertical component पर कोई इसर नहीं पर रहा है यानि इसका जो time of flight है वो change नहीं होगा बसमिज में आया है तो ये दिवाल रहता या नहीं रहता या बॉल को जमीन पर वापस आने में exactly उतना ही time लगता है ठीक है ये समय में आया है दूसरा point ये कि horizontal speed change नहीं हो रहा है horizontal velocity change हो रहा है आगे की तरफ था बाद में तक्राने से पीछे की तरफ हो गया पर horizontal speed change नहीं हो रहा है तो जो horizontal distance है जिसको तुम horizontal speed को time of flight से दुना कर जोगा तो horizontal distance मिल जाया है वो horizontal distance change नहीं होने वाला है क्योंकि horizontal speed नहीं हुआ है तो दिवाल के होने न होने से न तो horizontal distance पर फ़र्ग पर रहा है न time of flight पर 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 रहा है तो दिवाल को हटाद हो, दिवाल को हटाद होगा, तो इसका horizontal distance क्या होगा, जो होगा, अगर दिवाल नहीं होता, तो इस तरह से जाता है, तो इसका horizontal distance क्या होगा, यह तुम directly range के formula से निकाल सकते हो, क्योंकि जिस height से ball project हो रहा है, final UCI पर आ रहा है, तो यहाँ पे तुम formula लग सकते हो, time of life अलग से निकाल के भी बनाया जा सकता है, पर यहाँ पे उसका जरूरत नहीं हो, तो हम लोग formula लगा लगा लेंगे, range हो जाएगा, v square sin 2 theta divided by g, v square के जगा 400 आ जाएगा, और 60 degree का double 120 degree, उसका sin आ जाएगा, root 3 by 2, और g का value हम लोग 10 दे ले रहा है, उसको simplify करेंगे यहाँ जाएगा, 20 root 3 meter, यानि अगर दिवाल नहीं होता, तो ball horizontal direction में 20 root 3 meter travel करता, ठीक है, दिवाल के पर आने के कारण, इसका horizontal speed change हुआ नहीं, तो horizontal distance जो travel करेगा, so change नहीं होगा, अंतर बस यहाँ है कि जो distance आगे travel करता, वो distance पीछे travel करता, तो total इसको 20 root 3 travel करना था, उसमें 20 meter यहाँ आते आते तक travel कर चुका है, जो distance बचा, तो इधन चला जाएगा, तो यह जो distance है, तो यह जो distance है, 20 root 3 minus 20, इसमें में आया है, यह यह जो distance है, इसको गए D मालमागे, तो D का value हो जाएगा 20 into root 3 minus 1, नहीं है, आई यह समाजगा, असान है? Suppose करो, दो vertical wall है, और दोनों के बीच में distance, 5 meter, एक ball को, हम लोग, इस wall के पास से, 60 degree angle, 20 meter per second से project करता है, तो बता दो, यह दिवाल से कितना बार टकराएगा, सारा collision perfectly elastic हो रहा है, तो बताना है, दोनों दिवाल से कितना बार टकराएगा, और finally ball कहां पे गिरेगा? यह जाएगा, इस से बार बार टकराएगा, दो तीन बार इस से टकराएगा, दो तीन बार इस से टकराएगा, फिर finally नीचे किरेगा, ठीक है? तो final position है, वह ही है, जहां से हमनों project किये थे, तो जिस height से fake रहा है, उसी height पर वापस आ रहा है, और हम दो देखे हैं कि टकराने से vertical velocity पर असार परता है, तो time of flight वही रहा जाता है, horizontal speed पर कोई असार नहीं परता है, तो horizontal distance भी same रहा जायागा, तो जो horizontal distance ball travel करेगा, उसको अप speed पर असार पर रहा है, ना, horizontal speed पर असार पर रहा है, तो time of flight वही है, time of flight को तुम horizontal speed से कुना करते हो, तो तुमको range मिलता है, तो time of flight चेंज नहीं हुआ है, horizontal speed नहीं हुआ है, तो range भी चेंज नहीं होगा, तो total जो horizontal distance travel करेगा, वह हम लोग range के formula से निकाल सते हैं, v square sin2 theta divided by g, divided by 10, यह जाएगा 20, तो रूट 3 मीटर, ठीक है, रूट 3 के जगा, हम लोग 1.73 जग जेते हैं, तो यह जाएगा 34.6 मीटर, ठीक है, तो टोटल डिस्टेंस इसको 34.6 मीटर ट्रेवल करना है, दिवाल है, तो होगा कि आगे जाएगा, फिर पिछे जाएगा, फिर आगे तो टोटल सारे 34 मीटर ट्रेवल करके गिर जाएगा, ठीक है, तो कितना बार टकराएगा, छे बार, 5 मीटर, 10 मीटर, 15, 20, 25, 30, 4.6, इसमझ में आया, तो टोटल 6 बार टकराएगा, और 6 बार इससे टकरा रहा होगा, जब जाके उसको 30 मीटर पुरा हो जाएगा, और उसके 4.6 मीटर और जाना है, तो यहां से 4.6 मीटर पे, यहां कहलो, यहां से 40 cm, 0.4 मीटर पे, इस दिवाल से 0.4 मीटर पर फाइगा, और जो है, तो तीन वार इस दिवाल से टकराएगा, तीन वार इस दिवाल से टकराएगा, इसमझ में आया है, सिम्बल है, दो दिवाल है और इस दोनों के बीच में डिस्टेंस से की पाँच मीटर है या दस मीटर माल ला है दोनों के बीच में डिस्टेंस दस मीटर है बीच में कहीं से फेक रहे है कहां से फेक रहे हैं को नहीं पता बीच में जस्ट किसी पॉइंट से फेक रहे है और बाल जो है तो से की यहां से थर्टी डिग्री एंगल पे फेक रहे है थर्टी डिग्री एंगल पे बाल को फेक है बाल इस दिवाल से टकराया, और जहाँ पर इस दिवाल से टकराया, और जहाँ फेके थे, बाल तो बताना है बाल को किस speed से फेका गया था? Angle of projection 30 degree. साड़ा collision perfectly elastic. दिवाल को तक आने से रिंज पर कोई फर्क पढ़ता नहीं. रिंज भई रहाएगा पस बोगा कि आगे कि जगर पीछे जाने लगा. तो यहां से स्टार्ट कर आ, हहां गया तो यहां गया तोटल beautifully Algestre distance rure Jakarta कि जीज देड़ कर रहा है? 20meter है? इहां से यहां तक 10meterर. और यह और यह मिलाके 10meter हो. तो टोटल हो जोचेंटा डिस्टेंस वह 20meter मतनब इसका जो range है वो 20 meter होना चाहिए तो range v square sin 2 theta by g होना है और ये 20 meter होना है तो v square और angle 30 degree है तो sin 2 theta sin 60 degree root 3 by 2 हो जायागा और g के जग हम लोग 10 दग देंगे ये 20 हो जायागा तो v square का value 400 by root 3 चलायागा और तब यहाँ से v का value निकाल सकते है 20 divided by 3 to the power 1 by 4 ठीक है यहाँ जो है तो एक बाद फिर से root लेंगे तो 3 to the power 1 by 4 चलायागा meter होना है समया है असान है इस वीडियो को like और share करें इस तरह के और वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर दिये हुए playlist और वीडियो पर क्लिक करें नए updates के लिए हमें Facebook पर like करें Twitter पर follow करें और हमारे चैनल को subscribe करें धन्यवाद करें और वीडियोग तरह कर दो करें झाल झाल